2024 के लोकसभा चुनाव में सुल्तानपुर से समाजवादी पार्टी ने राम भुआल निषाद जो पूर्व मंत्री हैं उनको टिकट दिया है। गोरखपुर के रहने वाले हैं और यहाँ पर जो कार्यकर्ता हैं और पदाधिकारी हैं उनका स्वागत भी कर रहे हैं। बहुत बहुत बधाई हो आपको, टिकट मिला सुल्तानपुर से। किस तरह का मुकाबला मानते हैं, चूंकि menkagandhi वहाँ से दूसरी बार चुनाव लड़ रहे हैं?
धन्यवाद। सबसे पहले तो हम अपने राष्ट्रीय अध्यक्ष जी को धन्यवाद देते हैं। हमारे समाज के लोग भी राष्ट्रीय अध्यक्ष जी को धन्यवाद दे रहे हैं। सुल्तानपुर में लोगों को परेशानी है, वहाँ जन, <clears throat> जनता खोज रही है नेता को। चुनने चुने जाने के बाद ऐसे नेताओं का कहीं पता नहीं, वो दिल्ली चले जाते। तो वहाँ की जनता की मांग है कि हमारे बीच में रहने वाला नेता, ज़मीनी नेता आया है और चुनाव हम लोग जिताएंगे। वहाँ जिस प्रत्याशी का हम नाम ले रहे हैं, जनता <clears throat> के बीच में लोकप्रिय नहीं है और जनता को ज़रूरत जब पड़ती है तो ये लोग खोजने से मिल नहीं मिलते हैं।
अच्छा, इसके पहले वरुण गांधी menkagandhi के पहले लड़े थे, फिर menkagandhi को टिकट मिलता है, जीत जाती हैं, फिर से भरोसा जताया, तो क्या लग रहा है कितना कड़ा आपका मुकाबला उनके साथ?
कोई मुकाबला नहीं है, उनके पास वोट नहीं है। पीडीए के पास माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी के साथ वहाँ की जनता है और उन्होंने माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी का चेहरा देखकर उनको उनको समझकर कि ये नेता अच्छे हैं, जो बोलते हैं वो करते हैं, काम बोलता है माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी का। और भारतीय जनता पार्टी झूठ बोलकर सत्ता में आई है। जो भी वादा उन्होंने किया था कि पंद्रह लाख खाते में जाएंगे, डीजल पेट्रोल महंगाई सब कम होगी, कोई चीज़ कमी नहीं है। जो भारतीय जनता पार्टी कहती है वो करती नहीं है। एक नया नारा मोदी जी की गारंटी है, तो गारंटी कुछ नहीं है। ये तो घिसी पिटी बात हो गई, उनको बहुत सुन लिए लोग, झूठी बात। अभी ज़मीन पर कोई काम नहीं हुआ।
उनके संकल्प पत्र को आप क्या मानते हैं? और अगर बात करें वरुण गांधी को लेकर काफ़ी नाराज़गी भी चल रही थी भाजपा में भी, अंदरूनी खेमे में उनका विरोध हो रहा था।
आखिर भारतीय जनता पार्टी और इस वरुण गांधी परिवार से कुछ ऐसी बात है तो मान लीजिए उनके सांसद थे वो और अपने सरकार का ही बुरे विरोध कर रहे थे, नाराज़गी जाहिर कर रहे थे, तो ऐसे नहीं ना कोई घर घर का आदमी घर की बुराई करेगा। तो कोई बात थी जो अंदर है, अभी बाहर नहीं आ रही है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के जो अंदर था वो बाहर राहुल गांधी ये वरुण गांधी को पसंद नहीं करते, इसलिए पार्टी से टिकट नहीं दिए।
अच्छा, क्या लगता है अगर बात करें कांग्रेस आठ बार, शुरू में बावन के बाद से देखा जाए तो लगातार पांच बार कांग्रेस जीती, कुल आठ बार जीत चुकी है। भारतीय जनता पार्टी वहाँ से पांच बार परचम लहरा चुकी है। तो कितनी बड़ी आपके सामने चुनौती है, चूँकि आप गोरखपुर के रहने वाले हैं, सुल्तानपुर से टिकट मिला है, तो कितनी तेज़ आप साइकिल दौड़ा पाएंगे उस सीट पर?
साइकिल दौड़ रही है। पहली बार समाजवादी पार्टी वहाँ से चुनाव जीतेगी। ये ये आपको लिख के दे रहा हूँ कि समाजवादी पार्टी वहाँ से चुनाव जीती है।
लग रहा है आपको कि गठबंधन वहाँ पर मजबूत स्थिति में है, चूँकि menkagandhi का जनाधार भी काफ़ी वहाँ पर अच्छा माना जाता है।
पीडीए वहाँ मजबूत है और किसी के पास वोट नहीं है, लेकिन पीडीए के पास तो वोट है, पीडीए वहाँ से चुनाव जीतेगी।
लग रहा है कि menkagandhi को नुकसान उठाना पड़ेगा वरुण गांधी की वजह से।
आखिर लोग क्या सोचकर वोट देंगे? तो जो नेता उनके बीच में न, न रहे, उनको ज़रूरत से खोजने लगे तो मिलवे नहीं करेंगे। तो लोगों की भी कुछ ज़रूरतें हैं जिसको ये भाजपा की प्रत्याशी नहीं पूरा कर पा रही हैं। और हम लोग, हम लोगों पर भरोसा है कि ये नेता हमारे सुख दुख का साथी होगा, इसका साथ दें।
अगर भारतीय जनता पार्टी के जो प्रत्याशी हैं उनकी बात करें तो कोई कहीं चाय बना रहा है, कोई पकौड़े तल रहा है, कोई खेत में जाके गेहूं काट रहा है, फसल काट रहा है, तो आप लोग भी कुछ इस तरह का स्टंट कर रहे हैं पब्लिक को रिझाने के लिए, वोटर्स को रिझाने के लिए?
वो बनाओ, वो बनाओ। सुनिए, हम हमारे विषय में मालूम है कि ये प्रत्याशी तो असली खेत में काम करने वाला है, गाय रखता है, भैंस रखता है, खेती करता है और मछली का कारोबार करता है। ये तो वो बनावटी नहीं ना है। हमको तो कुछ भी कहेंगे तो सूट करेगा कि भाई ये किसानी कर सकता है, हल चला सकता है, भैंस रख सकता, मछली मार सकता है। तो उनके पास तो कोई, वो तो महल में रहने वाले लोग हैं। और यहाँ आके हेमा मालिनी अगर जैसे गेहूं काटे तो हम कहते हैं कि दस दिन गेहूं काटे तो फिर तब, तब तो हीरो जैसा नहीं लग, दिखाई देंगे लोग।
दस दिन गेहूं काटेंगे तो हीरोइन जैसी नहीं दिखेंगे आपको लगता
नहीं नहीं, ये वैसा नहीं दिखाई देंगे।
है? क्या कहना चाहते हैं?
वही कहना चाहते हैं कि ये लोग जैसे चेहरा काला पड़ जाएगा और बीमार पड़ जाएंगे ये लोग अगर दो घंटा खेत, खेत में चले जाएंगे तो।
तो राजभर जी भी आपके साथ थे, गठबंधन के साथ, समाजवादी पार्टी के साथ थे, अभी भाजपा में चले गए, वो भी गेहूं काटते हुए दिखाई दे रहे हैं खेत में।
असली काम तो उनका गेहूं काटना, राजनीति में तो उनको आना नहीं चाहिए। असली काम तो उनका गेहूं काटना, मछली मारना है, लेकिन वो आके राजनीति में आए, अपने लोगों को गुमराह करते हैं। कभी भाजपा से समझौता, कभी राष्ट्रीय अध्यक्ष जी akhilesh yadav जी को ब्लैकमेल, ये उनका धंधा है। इनको हम बहुत पहले से जानते हैं। जब ये एक टिकट के लिए मोहताज हुआ करते थे, डांट सुनते थे, उस लायक नहीं थे, लेकिन झूठ बोलकर जनता विश्वास की, उनको फ़ायदा मिल गया। अभी पिछले दो साल हुआ समाजवादी पार्टी के मन से मुख्यमंत्री को ललकार रहे थे, अभी फिर जाके वहीं गिड़गिड़ा रहे हैं, तो उनका क्या लेना है? उनका फ़ायदा होना चाहिए। उनका
संजय निषाद भी गोरखपुर के हैं, कैबिनेट मंत्री हैं और घटक दल हैं एनडीए के, तो क्या लगता है कितना कर पा रहे हैं अपने समाज के लिए? आप भी निषाद समाज से हैं, वो भी।
वो अपने समाज के लिए जो कर रहे हैं तो पूरा दुनिया जानती है, वो भी जानते हैं कि हम क्या किए हैं समाज के लिए। एक टिकट नहीं मिला, उनको क्या कहा जाए? उनको खुद ही समझ जाना चाहिए कि हमारी क्या आ, जैसे पूछ है, क्या औकात है BJP के समर्थन में। और
फिशरमैन के गॉडफादर कहते हैं अपने आप को और आरक्षण दिलाने के लिए तमाम आंदोलन भी कर रहे हैं।
वो तो सब ड्रामा था, वो सब जैसे ड्रामा था। वो डपो संघ जानते हैं? डपो संघ जैसे एक बोलते थे लोग कि हमको दो रुपया चाहिए तो डपो संघ बोलते हैं कि नहीं चार रुपया ले लो, देना तो कुछ नहीं है, आरक्षण तो देंगे नहीं, आरक्षण की बात पता नहीं कहाँ चला चला गया। तो उसका रिजल्ट भी डॉक्टर संजय को मिल रहा है कि लोगों की जो सुन रहे हैं तो उनको तो महसूस होता होगा, लेकिन एक टिकट मिल गया है भाजपा से और samajwadi party का तो निषाद समाज पर एहसान है और ये एहसान डॉक्टर संजय पर भी आज जहां पहुंचे हैं वो माननीय akhilesh yadav जी का samajwadi party की देन है कि उनकी पहचान बनी। और धोखा देना अच्छी बात नहीं है, लेकिन उन्होंने धोखा दिया samajwadi party को, तो भाजपा भी डॉक्टर संजय को धोखा दे रही, एक भी टिकट नहीं दिया। वो लड़ रहे हैं तो उनके सिंबल से सारे कार्यक्रम तो BJP के हैं, वो तो
अच्छा, अच्छा, एक आखिरी सवाल ये है कि भाजपा को और आप सुल्तानपुर की जनता को और menkagandhi को क्या कहना चाहते हैं?
नहीं, उनके मुद्दे अलग हैं, वो अपने मुद्दे पर खरा नहीं उतर रहे हैं और जो भी कर रहे हैं उसके जिम्मेवार वो हैं। हम अपने नेता माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष akhilesh yadav जी को जानते हैं, उन्होंने जो किया है उसमें कोई दाग नहीं है। इन, उनको धोखा दिए हैं लोग, लेकिन उन्होंने धोखा नहीं दिया कि
आप जीतेंगे दमदारी के साथ।
एक सौ परसेंट चुनाव जीतेंगे।
तो देखिए, menkagandhi से मुकाबला है सुल्तानपुर में रामभुआल निषाद, लेकिन वो पूरी तरह से उनको विश्वास है कि वो इस सीट पर 100% वोटों के साथ अपनी जीत दर्ज करेंगे।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।